Hello everyone and welcome back to our channel JKSSB ADDA 614. So first of all I am sorry मैंने ये कल क्लास नहीं ली थी। तो कल आपने साढ़े नौ बजे ये काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया था, बच्चे काफ़ी अच्छे कमेंट अभी आ रहे थे यहाँ पे। तो यहाँ पे अब ये जो क्लास जो हो रही है ये आपकी डेली जो आपकी साढ़े सात बजे लगती थी, मैं लाइव आके लेता था, ठीक है। ये अब आपकी यहाँ पे टेन मिनट डिले क्लास होगी, ठीक है। अब डेली सात बज के चालीस मिनट पे ये क्लास हुआ करेगी, ठीक है। और इसमें मैं आपके यहाँ पे वन थाउजेंड एम सी क्यूज़ कवर करूँगा जो कि आपके General Knowledge और यहाँ पे General Science के होंगे, ठीक है। तो डेली हम यहाँ पे पंद्रह पंद्रह एम सी क्यूज़ किया करेंगे। अगर आगे जाके थोड़ा मुझे और टाइम मिला यहाँ पे, अगर मैं फ्री हुआ तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी थर्टी कर देंगे, ठीक है। तो ये आपकी वन थाउजेंड एमसीक्यू सीरीज है, सीरीज़ है। ये मैं आपको यहाँ पे पक्का वन थाउजेंड ही करवाऊंगा। यहाँ पे डेली क्लास होगी सात बज के चालीस मिनट पे लाइव। और यहाँ पे जल्दी से जल्दी अब यहाँ पे कैंडिडेट्स जो हैं वो यहाँ पे जुड़ जाएं प्लीज़, ठीक है। तो ये साढ़े सात बजे क्लास नहीं हुआ करेगी, सात बज के चालीस मिनट पे क्लास हुआ करेगी। तो जल्दी जल्दी आ जाओ, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे निकलते हैं अपने पहले क्वेश्चन के ऊपर। ये वन थाउजेंड एम सी क्यूज़ जो है ये आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट होंगे यहाँ पे। और जो इंडियन आर्मी वाले कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे ये वीडियो तो बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि उनके लिए ही ये मैं सीरीज़ चला रहा हूँ यहाँ पे पंद्रह पंद्रह, क्योंकि उनको पंद्रह क्वेश्चन General Science के आते हैं और फिफ्टीन क्वेश्चन ही उनको यहाँ पे General Knowledge के भी होते हैं। तो अगर इस चैनल के ऊपर आप न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को यहाँ पे पहले सब्सक्राइब करना, ठीक है, एंड then उसके बाद यहाँ पे वीडियो प्ले करना। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज का हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो ये पंद्रह एम सी क्यूज़ पहले हम General Knowledge के ऊपर देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम यहाँ पे General Science के देखेंगे। तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपका सबसे पहला क्वेश्चन आज का लग चुका है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, Mohiniyattam is the classical dance form association associated with. ये मोहिनीअट्टम यह है, ये क्लासिकल डांस है, ठीक है। ये किससे यहाँ पे एसोसिएट है? यहाँ पे कर्नाटका से, तमिलनाडु से, तेलंगाना से या केरला से। तो ये डांस के ऊपर ये आपको आते हैं तो वो काफ़ी क्वेश्चंस आपको आते हैं, तो इसलिए मैंने ये डांस वाला ये आपका टॉपिक है वो मैंने अपने ब्लॉग के ऊपर डाला हुआ है। JKSSB ADDA 614 blog है मेरा यहाँ पे, तो मैंने वहाँ पे इसको डाल दिया हुआ भाई, ठीक है। तो वो वहाँ पे जाके वेबसाइट जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगी, वहाँ पे आके क्लिक करके आप वहाँ पे और भी यहाँ पे नोट्स जो हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जल्दी जल्दी आंसर दो, मोहिनीअट्टम यह क्लासिकल डांस है कौन सी यहाँ पे स्टेट का, यहाँ पे जल्दी जल्दी बताओ मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, that is Kerala. तो ये मोहिनीअट्टम जो है ये आपका केरला का क्लासिकल डांस है यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड के ऊपर यहाँ पे चलते हैं भाई। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड है यहाँ पे, when did first world war started. ये क्वेश्चन जो है ये बड़ी बार पूछा जाता है आर्मी एग्जाम में, तो इसलिए यहाँ पे मैंने उठाया when did first world war started. जल्दी जल्दी अपने आंसर दे दो यहाँ पे। When did first world war started, first world war जो है कब स्टार्ट हुआ था? 1915, 1914, 1918, 1940 में। तो फटाफट जल्दी से जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे। सो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1914 में यहाँ पे फर्स्ट वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ था आपका, ठीक है। और 1918 में इसका यहाँ पे और यहाँ पे ख़त्म भी हुआ था यहाँ पे। थर्ड क्वेश्चन हमारा, what is the name of first research station in Antarctica built by the government of India. पहला रिसर्च स्टेशन जो कि हमने अंटार्कटिका के अंदर बिल्ट किया हुआ है भारत ने, वो बताओ कौन सा है भाई आपका? वैशाली, मैत्री, ठीक है, भारती या दक्षिण गंगोत्री। तो इनमें से आप अपना आंसर बताओ जल्दी जल्दी फटाफट। तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपका, ये आपका फर्स्ट इन इंडिया में आ सकता है आपका, ठीक है। तो अंटार्कटिका में पहला फर्स्ट रिसर्च स्टेशन भारत का जो बनाया गया वो कौन सा है यहाँ पे, तो जल्दी जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे। सो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ से दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री इसका यहाँ पे सही आंसर है। बढ़ते हैं अब, अब अगले क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर फोर्थ के ऊपर। Who was India's first chief of defence staff. Army के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। Who was India's first chief of defence staff, मतलब सी डी एस, इसकी फुल फॉर्म यहाँ पे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, पहला भारतीय कौन था? तो यहाँ पे आपके ऑप्शन है आपके पास यहाँ पे चार, और इनमें से आपने मुझे बताना है कि कौन सा है भाई। तो जल्दी जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे, बिल्कुल ठीक जा रहे हैं यहाँ पे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बिपिन रावत भाई, ठीक है। बिपिन रावत जो है ये आपके भारत के पहले सी डी एस हैं आपके, ठीक है, chief of defence staff. Question number fifth के ऊपर चलते हैं। Who is the first general of Indian Army whose retirement day is celebrated as Armed Forces Veterans Day every year, ठीक है। मतलब आपसे यहाँ पे दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं कि एक तो आपका ये बन सकता है कि first general of Indian army कौन था, ठीक है, और जब उस बंदे की रिटायरमेंट हुई थी, रिटायरमेंट वाले डे वाले दिन आज हम सेलिब्रेट करते हैं armed forces veterans day every year, तो वो कौन थे भाई आपके first general of Indian army? तो जल्दी से जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे, इसका क्या आंसर हो जाएगा सही भाई?
सो बिल्कुल ठीक जा रहा है यहाँ पे जनरल के एम कैरियप्पा। तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा, जनरल के एम कैरियप्पा इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर चलते हैं। Which of following colour is not present in the Olympic ring. ठीक है, इनमें से ऑप्शन में से कौन सा जो है वो ओलंपिक रिंग का यहाँ पे जो होती है आपकी रिंग होती है यहाँ से, ठीक है, तो वो कौन सी है जो यहाँ पे उसका कलर नहीं रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे, पिंक, ग्रीन, ब्लू और रेड। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा भाई, फटाफट जल्दी जल्दी आंसर दे दो, जल्दी से जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे इसका। बिल्कुल सही है, यहाँ पे पिंक जो है ये आपका यहाँ पे ओलंपिक रिंग के अंदर पिंक कलर आपका नहीं होता है प्रेजेंट। अब बात करते हैं ओलंपिक रिंग की यहाँ पे, तो इसके यहाँ पे आपके टोटल फाइव कलर्स होते हैं और इसका ओलंपिक रिंग का जो बैकग्राउंड होता है वो तुम्हारा वाइट होता है, ठीक है, वाइट बैकग्राउंड होता है यहाँ पे, और पांच कलर्स होते हैं, उसमें से आपका ग्रीन भी होता है, ब्लू भी होता है, रेड भी होता है, और कलर आपका एक आ जाएगा येलो, एक येलो रिंग वाली होगी और एक तुम्हारी ब्लैक रिंग वाली होगी। तो ये आपके पांच कलर्स प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे ओलंपिक रिंग के अंदर, that is yellow, black, green, blue और रेड। क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर चलते हैं। In which country 2020 summer Olympic games will be held. ठीक है, 2020 जो 2020 की जो समर ओलंपिक होनी थी वो कहाँ पे होनी थी भाई? साउथ कोरिया, जापान, चाइना और ब्राज़ील। तो ये बिल्कुल सिंपल यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा है मैंने कि यहाँ पे केवल स्पोर्ट्स के रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकते हैं, यहाँ पे गेम्स के रिलेटेड कि गेम्स जो है कब कब आपकी हेल्ड हो सकती हैं। ठीक है, तो ये समर ओलंपिक पूछ रहा हूँ कहाँ पे होनी थी 2020 की, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जापान में। ठीक है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जापान में होनी थी आपकी। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के ऊपर। क्वेश्चन नंबर एट है Sunil Chhetri represent India in which sport. ठीक है, ये सुनील छेत्री जो है ये आपके इंडिया में कौन सी गेम में यहाँ पे खेलते हैं भाई? बास्केटबॉल, फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी। तो इन सभी का आपने नाम तो सुना ही होगा सुनील छेत्री का यहाँ पे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई, बताओ जल्दी जल्दी। बिल्कुल ठीक है, फुटबॉल। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे फुटबॉल से रिप्रेजेंट करते हैं भाई सुनील छेत्री। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के ऊपर चलते हैं यहाँ पे। Who is the writer of Becoming. ये एक बुक है बिकमिंग जो किसके द्वारा लिखी गई हुई है, बिकमिंग किसके द्वारा लिखी गई है, ये एग्जाम में पूछी गई थी यही। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए बिकमिंग। एक आपका क्वेश्चन आपका बुक में से आ जाएगा भाई। ठीक है, इसलिए हर एक के जब क्यूज़ लाता हूँ तो एक मैंने क्यूज़ रखी होती है बुक के रिलेटेड।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे माइकल ओबामा, ठीक है, ओबामा यहाँ पे ये यूएसए के एक्स आपके प्रेसिडेंट हैं, तो इन्होंने यहाँ पे लिखी थी भाई यहाँ पे बिकमिंग, ठीक है, तो माइकल ओबामा इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ की बात करते हैं, which one of following caves is situated in Maharashtra. Maharashtra के अंदर कौन सी केव है भाई? बदामी, अमरनाथ, एलोरा या बोरा। तो इनमें से जल्दी जल्दी आंसर कर दो कि महाराष्ट्र के अंदर कौन सी केव पाई गई है भाई, ठीक है, तो जल्दी जल्दी आंसर कर दो यहाँ पे। तो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट केव्स है महाराष्ट्र के अंदर, तो जल्दी जल्दी आंसर दो भाई उसका, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एलोरा। एलोरा केव्स जो है ये आपके महाराष्ट्र के अंदर है और अजंता केव्स भी है यहाँ पे, ठीक है, अजंता एंड एलोरा केव्स ये आपके दोनों महाराष्ट्र में ही है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के ऊपर बात करते हैं, very very important, red panda is a state animal of which of following state. Red panda जो है ये कौन सी स्टेट का स्टेट एनिमल है भाई? तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का जल्दी जल्दी फटाफट आंसर दे दो यहाँ पे, मिजोरम, मणिपुर, मेघालय या सिक्किम। रेड पांडा, ठीक है, स्टेट एनिमल है कौन सी स्टेट का? बिल्कुल ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D Sikkim. Sikkim का स्टेट एनिमल का नाम है रेड पांडा। आपको मुझे बताना है जे एन के का स्टेट एनिमल, जे एन के का यहाँ पे, अ, स्टेट एनिमल का नाम क्या है भाई? स्टेट एनिमल, स्टेट बर्ड, ठीक है, जो भी है, तो ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। In which state of India is Gol Gumbaz situated? Gol Gumbaz कहाँ पे है भाई तुम्हारा, कौन सी स्टेट के अंदर है भाई इंडिया के? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, केरला। तो जल्दी से जल्दी इसका आंसर कर दो भाई। ट्वेल्थ का क्या आंसर रहेगा? गोल गुम्बाज। तो इसका सही आंसर यहाँ पे बिल्कुल दे रहे हैं यहाँ पे बच्चे। तो गोल गुम्बाज जो है ये आपका कर्नाटका के अंदर है, गोल गुम्बाज आपका कर्नाटका के अंदर है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन के ऊपर चलते हैं यहाँ पे। Dash is also known as golden city, ठीक है, इन ऑप्शन में से मुझे बताओ कौन सी गोल्डन सिटी है भाई? जैसलमेर, जोधपुर, डूंगरपुर या बूंदी, ठीक है, तो जल्दी जल्दी आंसर बताओ यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा।
गोल्डन सिटी हम बोलते हैं जैसलमेर को, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। तो आपको मुझे बताना है जोधपुर को कौन सी सिटी, कौन सी सिटी बोलते हैं हम। कमेंट बॉक्स के अंदर अपना ये आंसर पक्का छोड़िएगा कि जोधपुर को कौन सी सिटी हम बोलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 14 के ऊपर चलते हैं। As per state census 2011 which of following is the least populous state of India. Least populous, least का मतलब सबसे कम, कम पॉपुलेशन जो है स्टेट ऑफ इंडिया है वो कौन सी रही है 2011 के सेंसस से देखा जाए तो। ठीक है, तो सिक्किम, तमिलनाडु, केरला या उड़ीसा। तो क्वेश्चन नंबर 14 का जल्दी जल्दी आंसर दो भाई तुम लोग। 2011 में जो स्टेट सेंसस हुआ था तो उसमें से सबसे कम पॉपुलेशन कौन से स्टेट के अंदर पाई गई थी? तो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, that is Sikkim, option number A इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा भाई। तो क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं। Amnesty International is association with which of following. ठीक है, एमनेस्टी इंटरनेशनल ये यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पे ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और ये किसके ऊपर रिलेटेड है, ह्यूमन राइट्स के ऊपर है, कल्चरल हेरिटेज प्रोटेक्शन के ऊपर है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन के ऊपर है या एनिमल राइट्स के ऊपर है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल याद रखना एक ऑर्गेनाइजेशन है भाई, ठीक है। और यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट इसकी एक बात और बताऊंगा, पहले मुझे इसका आंसर दो, एमनेस्टी इंटरनेशनल कौन सी फील्ड में यहाँ पे एसोसिएट है यहाँ पे भाई, ठीक है। इन चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका सही आंसर होना चाहिए, तो वो कौन होगा भाई? तो इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर 15 का हो जाएगा ह्यूमन राइट। ह्यूमन राइट के ऊपर यहाँ पे एमनेस्टी इंटरनेशनल है यहाँ पे। और इसके अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है यहाँ पे लंदन में। एमनेस्टी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के यहाँ पे हेडक्वार्टर है लंदन में, याद रखना भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है जी। तो ये 15 क्वेश्चन हमारे General Knowledge के हो चुके हैं। अब General Science के देखते हैं, ठीक है, कौन कौन आंसर देता है भाई General Science के। अब तो अब नेक्स्ट 15 MCQs आपके General Science के रहेंगे, ठीक है। तो फटाफट आंसर देने हैं आपने भाई। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपका लग चुका है स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 16 है यहाँ पे, which plant tissue is responsible for transport of water and minerals from root to the leaves. ठीक है, जड़ों से पत्तों तक, ठीक है, जो ट्रांसपोर्ट करता है वाटर को, ठीक है जी। और रूट से, ये ऐसे तुम्हारी रूट्स है यहाँ पे, ठीक है, किसी पेड़ की, और यहाँ से वाटर की ट्रांसपोर्टेशन होती है यहाँ पे लीव्स से भाई, ठीक है, लीव में, तो वो किसकी होती है भाई, ठीक है, फ्लोइम, जाइलम, स्टोमाटा या पिट। तो इसका सही आंसर बताओ जल्दी जल्दी भाई, ठीक है।
बिल्कुल सही यहाँ पे दे रहे हैं, यहाँ पे जाइलम इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा भाई, ठीक है। तो जड़ों से यहाँ पे वाटर की यहाँ पे ट्रांसपोर्ट होती है, जड़ों से पानी निकल के यहाँ पे लीव्स तक पहुँचता है, ठीक है। तो वो प्लांट टिश्यू या है वो है जाइलम, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 17 important question, the suicidal back of the cell are. Suicidal back of cell किसको बोलते हैं हम? तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन है यहाँ पे, तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। The suicidal back of the cell, तो बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे लाइकोजोम्स इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 के ऊपर चलते हैं। Which of following part of brain is also known as little brain. हमारे दिमाग का कौन सा पार्ट है जिसको हम लिटिल ब्रेन भी बोलते हैं? जल्दी जल्दी आंसर दो भाई। सेरिबेलम, सेरिब्रम, थैमलस, हाइपोथैमलस, कौन सा होगा इसमें से भाई? लिटिल ब्रेन हम किसको बोलते हैं भाई? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? एटीन का, एटीन का ए ऑप्शन हो जाएगा सेरिबेलम। तो सेरिबेलम को हम यहाँ पे लिटिल ब्रेन भी बोलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं यहाँ पे। What is the main purpose of white blood corpuscles? जो हमारे डब्ल्यू बी सीज होते हैं इसका मेन पर्पस क्या होता है? डब्ल्यू बी सीज जो होते हैं इनका मेन पर्पस क्या होता है भाई? To combat infection, to carry nutrients, to carry oxygen, to give strength. तो भाई याद रखना जब भी तुम्हारा डब्ल्यू बी सीज आते हैं तो इसका जो मेन होता है ये हमारे किसी भी बॉडी को इन्फेक्शन होने से रोकता है भाई, ठीक है। कोई भी इन्फेक्शन जो है वो यही रोकता है, डब्ल्यू बी सीज आपके रोकते हैं। तो इसका फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा टू कॉम्बैक्ट इन्फेक्शन, ठीक है, उनसे लड़ता है भाई ये। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर हो जाएगा option number A. Question number यहाँ पे 20 की बात करें तो बोल रहा है which of following is a communicable diseases. Communicable diseases कौन सी होती हैं भाई? तो ये आपसे पूछ रहा है कि मीजल्स है, स्कर्वी है, अस्थमा है या डायबिटीज़ है। तो इसका जल्दी जल्दी फटाफट आंसर दे दो भाई, जल्दी से जल्दी फटाफट आंसर दे दो। 20 का क्या आंसर रहेगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number A measles. Measles आपकी क्या है? कम्युनिकेबल डिजीजेज है। तो यहाँ पे देख लेते हैं भाई, यहाँ पे, अ, रिसेंटली यहाँ पे कुछ लोकल हेल्थ डिपार्टमेंट ने यहाँ पे रिपोर्ट सबमिट करी है कम्युनिकेबल डिजीजेस की, ठीक है, कैलिफोर्निया डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक को। तो उसमें से यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन सी यहाँ पे जो आपका 2019 के अंदर यहाँ पे कोविड, ठीक है, एन कोब, ये भी आपकी एक कम्युनिकेबल डिजीज़ आपको यहाँ पे रिपोर्ट सबमिट करी है यहाँ पे, ठीक है। ईबोला भाई, ये भी आपकी कम्युनिकेबल डिजीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाएगा फ्लू, ये भी कम्युनिकेबल डिजीज़ के अंदर है यहाँ पे, ठीक है। हंटा वायरस, हंटा वायरस भी कम्युनिकेबल डिजीज के अंदर यहाँ पे रखा है। Hepatitis A, H E P A T I T I S, hepatitis A और हेपेटाइटिस बी, ये भी आपकी क्या है भाई, कम्युनिकेबल डिजीज हैं। और तुम्हारा एच आई वी और एड्स, ये भी तुम्हारी कम्युनिकेबल डिजीज़ के अंदर ही यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी है, यहाँ पे ट्यूबरक्लोसिस भी भेजी है भाई, और यहाँ पे मीजल्स भी है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं तो blood is purified by, simple सा एक बेसिक क्वेश्चन होता है वो उठाया यहाँ पे कि ब्लड की जो प्यूरिफिकेशन होती है वो कहाँ से होती है, लंग्स में होती है, किडनी में होती है, हार्ट में होती है या स्प्लीन में होती है भाई। तो ये तो बच्चे बच्चे को पता होगा यहाँ पे इसका आंसर भाई, ठीक है। तो 21 का आंसर ये हो जाएगा, ये किडनी हो जाएगा कि जो कि हमारी जो भी प्यूरिफिकेशन होती है ब्लड की वो यहाँ पे किडनी में होती है भाई, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं तो बोल रहा है which is used in thermometer to show the temperature. Thermometer के अंदर क्या यहाँ पे लगा होता है जो हमें टेम्परेचर शो करता है भाई। तो आप सभी को बताया कि जो आप ऐसे थर्मामीटर जो होता है यहाँ पे, ठीक है, और उसके आगे यहाँ पे आप देखते हो कि एक छोटी सी ऐसे पिन लगी होती है यहाँ पे, ठीक है, जिससे हम यहाँ पे इधर आपको दिखाई देता है कुछ सिल्वर कलर का यहाँ पे ऐसे ऐसे। तो ये चीज़ जो होती है ये होती है तुम्हारी प्योर मरकरी, ठीक है। और मरकरी यहाँ पे शो करता है हमारा कि बॉडी के अंदर कितना टेम्परेचर होता है भाई, ठीक है। तो थर्मामीटर के आगे वाली जो पिन होती है ये वाली सिल्वर कलर की, उसको हम बोलते हैं मरकरी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा मरकरी। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं, बोल रहा है the deficiency of which nutrient cause night blindness, ठीक है, कौन सी डेफिशिएंसी से हमें यहाँ पे नाइट ब्लाइंडनेस होती है भाई, vitamin K, vitamin C, proteins या विटामिन ए। तो इसका सही उत्तर क्या होगा भाई, ठीक है, जल्दी जल्दी बता दो यहाँ पे। सो सही आंसर दे रहे हैं, ये नाइट ब्लाइंडनेस होती है that is vitamin A से होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका ठीक हो जाएगा, और सॉरी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ की बात करते हैं, dash is a commonly used medicine that can help treat pain and reduce high body temperature, जो कि आजकल हम कॉमन घर में यूज़ करते हैं कोविड नाइन्टीन के अंदर। किसी को यहाँ पर नॉर्मल पेन हो यहाँ पे, ठीक है, या हाई बॉडी टेम्परेचर हो जाए तो वहाँ पे हम एक यहाँ पे मेडिसिन लेते हैं भाई, ठीक है, ये कॉमन होती है भाई, ठीक है, वो है आपकी पैरासीटामोल, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी पैरासीटामोल इसका सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की बात करते हैं तो स्टडी ऑफ मसल्स को हम क्या बोलते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, एक स्टडी स्टडी वाले के ऊपर भी यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो स्टडी ऑफ मसल्स को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे? तो इसको बोलते हैं हम मायोलॉजी, ठीक है, मायोलॉजी हम बोलते हैं स्टडी ऑफ मसल्स को यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं, which one among the following is used as a moderator in nuclear reactor, ठीक है, कौन सा हम यहाँ पे यूज़ करते हैं मॉडरेटर इन न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, ठीक है, ozone, heavy hydrogen, heavy water या हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो इनमें से न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर जो मॉडरेटर यूज़ होता है that is आपका हैवी वाटर यूज़ होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, that is a D two O, ठीक है, और ये आपका हैवी वाटर का यहाँ पे केमिकल सिंबल है डी टू ओ भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं तो बोल रहा है global warming is caused by, global warming किससे होती है भाई, ठीक है, एन टू से, सी ओ टू से, ओजोन से या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी जल्दी आंसर बताओ यहाँ पे, ग्लोबल वार्मिंग किससे काज होती है? तो ट्वेंटी सेवन का सही आंसर क्या हो सकता है? बिल्कुल सही आ रहे हैं यहाँ पे बच्चे कि ग्लोबल वार्मिंग जो काज होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड से होती है, that is option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की बात करते हैं, ammonia is prepared commercially by the, ammonia जो है ये प्रिपेयर्ड होता है कौन से प्रोसेस से, ठीक है, Ostwald process, Hall process, contact process या हेबर प्रोसेस से। तो बेटा जब भी अमोनिया यहाँ पे प्रिपेयर किया जाता है तो वो आपको जल्दी पहले जल्दी मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ भाई कि क्या आंसर होगा इसका भाई। अमोनिया प्रिपेयर्ड होता है कौन से प्रोसेस से? तो बेटा जब भी यहाँ पे अमोनिया आता है, अमोनिया प्रिपेयर होता है वो होता है तुम्हारा हेबर प्रोसेस से, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का डी आंसर सही है, हेबर प्रोसेस से। Question number twenty ninth important question है और पिछले साल पूछा गया क्वेश्चन है। The elements which have same mass number, same mass number होना चाहिए बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर, उसको हम क्या बोलते हैं? Same mass number but different atomic number, उसको हम क्या बोलते हैं भाई? आइसोटोन, आइसोबार, आइसोटोप्स या हैलोजेंस। तो बिल्कुल सही जा रहे हैं आइसोबार, ठीक है, आइसोबार होता है भाई। आइसोबार की डेफिनेशन है वो वाले एलिमेंट जिनका यहाँ पे सेम एटॉमिक नंबर होता है और डिफरेंट मास नंबर होते हैं, तो सॉरी डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है, सेम मास नंबर होता है और डिफरेंट एटॉमिक नंबर होते हैं, उनको हम बोलते हैं आइसोबार्स भाई। तो आप मुझे क्या यहाँ पे कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है कि आइसोटोन्स किसको बोलते हैं और आइसोटोप्स की डेफिनेशन क्या है भाई, आइसोटोप्स और आइसोटोन्स की डेफिनेशन क्या होगी भाई।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं, आज का ये मेरा फाइनल क्वेश्चन है यहाँ पे। तो बोल रहा है which one of following is not a noble gas. इनमें से यहाँ पे चारों ऑप्शन में से कोई एक जो गैस है वो नोबल गैस नहीं है, बाकी तीनों यहाँ पे नोबल गैस हो सकती हैं। तो बताओ भाई इनमें से कौन सी नोबल गैस नहीं है। तो जल्दी जल्दी कमेंट कर दो यहाँ पे, हीलियम, ब्रोमाइन, आर्गॉन, नियॉन। तो जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट आंसर कर दो भाई। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिस्पांस आ रहा। आज का क्वेश्चन का थोड़े थोड़ा थोड़ा सा लेवल अबव था जो पिछले से जब देखा जाए पिछले क्वेश्चन से, तो यहाँ पे थोड़ा सा लेवल आज जो है ना वो क्वेश्चंस का मैंने थोड़ा खुद यहाँ पे थोड़ा सा रेज किया हुआ है। यहाँ पे आगे आगे जैसे सेट बनते चलेंगे तुम्हारे, ये तो तीसरा सेट होगा I think यहाँ पे, ठीक है, दूसरा या तीसरा सेट होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल ठीक है ब्रोमाइन। ब्रोमाइन आपका यहाँ पे नोबल गैस नहीं है, बाकी आपकी हीलियम, एर्गॉन, नियॉन ये आपकी सारी की सारी क्या है तुम्हारी नोबल गैसेस है भाई, ठीक है जी। तो बिल्कुल क्लियर है। अच्छा इसमें से मुझे बताओ, इन्हीं में से यहाँ पे एक गैस को यहाँ पे ये नोबल गैस है, उसमें से एक को यहाँ पे स्ट्रेंजर गैस बोला जाता है, स्ट्रेंजर गैस, तो वो किसको हम बोलते हैं भाई, हीलियम, आर्गॉन, नियॉन को यहाँ पे किन में से बोलते हैं स्ट्रेंजर गैस भाई। तो ये आपको मुझे यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर यहाँ पे देना है भाई आंसर इसका भाई, ठीक है। So thanks for watching this video. Do always like, share and comment, and don't forget to subscribe JKSSB ADDA 614 if you are new to this channel. So जाते जाते आपको यही बोलना चाहता हूँ कि फेसबुक पेज, यूट्यूब का चैनल और यहाँ पे इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करना ना भूलें भाई, ठीक है। और Telegram at the rate of JKSSB 614 इसको सर्च करना और यहाँ पे डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर लेना, जो भी यहाँ पे डाउट होता है उस पर आप डाल सकते हो भाई। सो thank you भाई, आज की वीडियो हम यहाँ पे ही ख़त्म कर रहे हैं। अब मिलेंगे यहाँ पे साढ़े नौ बजे आपको अगेन, ठीक है। So thank you friends and have a nice day.